Today I will be discuss about GAUSS DIVERGENCE THEOREM, ठीक है, of vector calculus. GAUSS DIVERGENCE THEOREM पढ़ेंगे हम आज, ठीक है। तो इसकी जो स्टेटमेंट क्या है, स्टेटमेंट इसकी the surface integral of a vector field A, ठीक है, over a close surface is equal to is equal to the volume integral of the divergence of the vector field A, ठीक है, over the volume V enclosed by the closed surface, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे क्या बोला गया है आपको, एक डबल इंटीग्रल है, ठीक है, और एक आपका ट्रिपल इंटीग्रल है, ठीक है, यानी आपका एक सरफेस इंटीग्रल है और दूसरा आपका वॉल्यूम इंटीग्रल है। उसकी जो रिलेशन है उसको हम क्या बोलते हैं, GAUSS DIVERGENCE THEOREM इक्वेशन बोलते हैं ना। तो यहाँ पे देखो ये होगी आपकी, अ, डबल इंटीग्रल, ठीक है, यानी surface integral F dot D S, ठीक है, एफ डॉट डी एस, जो ये डॉट है, ठीक है, ये आपका यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, कि क्या करना है आपने डाइवर्जेंस करना है। तो और यहाँ पे वॉल्यूम इंटीग्रल, ठीक है, volume integral curl <clears throat> dot F और डी वी, डी वी क्या होगा आपका वॉल्यूम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेंशन किया हुआ है आपको एस क्या है आपका क्लोज सरफेस है, वी क्या है आपका वॉल्यूम है, और जो एफ है आपका वो क्या है आपका वेक्टर पॉइंट फंक्शन है, ठीक है, एफ क्या है आपका वेक्टर पॉइंट फंक्शन है, ठीक है। तो ये थी आपकी definition of GAUSS DIVERGENCE THEOREM of vector calculus. बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी दो नंबर के क्वेश्चन में भी आपकी जो डेफिनेशन है वो पूछ सकते हैं, ठीक है। नाउ नेक्स्ट <clears throat> है आपका क्वेश्चन है verify the GAUSS DIVERGENCE THEOREM for f equal to x square i plus y square j plus z square k, where S is the surface of the cuboid formed by the plane x equal to 0, x equal to a, x equal to 0, y equal to b, z equal to, sorry, y equal to 0, y equal to b, z equal to 0 and z equal to c। ये आपका क्वेश्चन है। आपने क्या करना है यहाँ पे जो है आपने क्या करना है GAUSS DIVERGENCE THEOREM को वेरीफाई करना है, ठीक है, अगर होती है तब भी और नहीं होती है तब भी, है ना। <clears throat> तो GAUSS DIVERGENCE THEOREM का हमारे पास जो फॉर्मूला है वो क्या है, d y equal to Gauss by the GAUSS DIVERGENCE THEOREM, ठीक है, the surface integral F dot D S equal to the volume integral curl dot F D V, ठीक है। ये होगी आपकी लेफ्ट हैंड साइड, ये होगी आपकी राइट हैंड साइड, ठीक है। तो हम क्या करते हैं पहले राइट हैंड साइड को लेते हैं, ठीक है। जब राइट हैंड साइड को लेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, वॉल्यूम इंटीग्रल बी, ये हो जाएगा आपका curl dot F D V, ठीक है। जैसे हमने अपने राइट हैंड साइड ली तो हमें क्या था वहाँ पे, अ, कर्ल डॉट एफ था, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एफ क्या है हमारे पास क्वेश्चन में दिया हुआ, x square i plus y square j plus z square k है, ठीक है। हमें कर्ल पता होता है, अ, जो डेल होता है उसकी वैल्यू पता होती है। डेल क्या होती है हमारी, curly over curly x i plus curly over curly y j plus curly over curly z k, यानी del over del small del है तो del over del z k भी पढ़ सकते हैं, है ना।
तो अब डाइवर्जेंस का आपको <clears throat> जो फॉर्मूला है वो पता होता है, क्या होता है, जब आई और आई को का डॉट प्रोडक्ट होता है तो हमारे पास क्या आता है, वन आता है। जे डॉट जे होता है तो वन आता है, के डॉट के होता है तो वन आता है, ठीक है। अगर I dot J होगा तो वहाँ पे क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे आई को आई के साथ हम डॉट प्रोडक्ट निकालेंगे इसका। जब आई को आई का आई के साथ हमने डॉट प्रोडक्ट निकाला तो हमारे पास जो ये आ गया curl dot F, F vector, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारा curly over curly x, x square plus curly over curly y, y square plus curly over curly z, z square आ जाएगा, ठीक है। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, two x plus two y plus two Z आ जाएगा, ठीक है। <clears throat> और जो डी वी है वो क्या है, वो क्या है हमारा d x d y and d z है, वॉल्यूम है तो d x d y and d z हो गया, ठीक है। तो देखो हमारी जो राइट हैंड साइड है, ठीक है, यहाँ से जो हमारी राइट हैंड साइड है तो वो क्या हो जाएगी, अब रिड्यूस हो जाएगी हमारी डबल इंटीग्रल, ठीक है, curl dot F d V, sorry triple integral curl dot F d V del dot F d V, ठीक है, डेल ये है ना, <clears throat> that's equal to the volume integral, ठीक है, ये हो जाएगा आपका जो डेल डॉट एफ था, ठीक है, डेल डॉट एफ आपके पास क्या आया था, two x plus two y plus two z, तो two x plus two y plus two z d x d y and d z, ठीक है। अब यहाँ पे देखो हमारे पास x की लिमिट क्या दी हुई है, जीरो टू ए दी हुई है, y की लिमिट क्या दी हुई है, जीरो टू we दी हुई है, और z की लिमिट हमारे पास क्या है, जीरो टू सी दी हुई है, ठीक है। तो ये देखो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो ये हो जाएगा two x plus two y plus two z d x d y and d z, ठीक है। पहले हम with respect to x integrate करते हैं, उसके बाद वाई और उसके बाद जेड इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या आएगा, ये हो जाएगा zero to c zero to b, ठीक है। With respect to x integrate कर रहे हैं तो ये आपकी क्या थी, एक्स की लिमिट थी जीरो टू ए, ठीक है, क्वेश्चन में जब हम देखेंगे, है ना। तो जब इसके अकॉर्डिंग हम इंटीग्रेट करते हैं तो ये हो जाएगा टू कांस्टेंट है तो बाहर, जब इसको इंटीग्रेट किया हमने, ये हमने डायरेक्ट लिखा हुआ है, ठीक है। तो x square by two, two से टू कैंसिल हो जाएगा, टू वाई वैसे कांस्टेंट था तो टू वाई और इंटीग्रेट किया तो एक्स आ जाएगा, वैसे टू जेड एक्स आ जाएगा, और जो लिमिट थी आपकी जीरो टू ए वो यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। अब अपर लिमिट पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, ये हो जाएगा zero to c zero to b, जब जैसे हमने एक्स की जगह ए पुट किया तो हमारे पास a square plus two a y plus two a z, ठीक है, माइनस लोअर लिमिट जीरो थी तो जीरो होगी, है ना, तो डी वाई डी जेड। <clears throat> अब विद रिस्पेक्ट टू हम क्या करेंगे, वाई इंटीग्रेट करेंगे। अब जैसे ही with respect to y integrate करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, ये हो जाएगा zero to c a square constant था, with respect to y integrate कर रहे हैं तो कांस्टेंट टर्म बाहर आ जाएगी, ठीक है। <clears throat> तो ये हो जाएगा हमारे पास a square y plus two a, two constant था, ए भी कांस्टेंट है, ठीक है। वाई की integrate with respect to y करेंगे तो ये हो जाएगा y square divided by two, two से टू कैंसिल हो गया, वैसे ही टू ए कांस्टेंट है और जेड भी कांस्टेंट है तो हम यहाँ पे क्या आ जाएगा, वाई आ जाएगा, ये हो जाएगा जीरो टू बी और डी वाई, ठीक है। अब जिसको समझ नहीं आ रहा है उसको मैं एक <clears throat> example यहाँ पे दे देता हूँ, ठीक है। जैसे ये इंटीग्रेशन है जीरो टू we, इस वाले को करते हैं तो ये हो जाएगा आपका two a वाई, ठीक है, टू ए वाई हो जाएगा। टू ए क्या है, कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट है तो इंटीग्रल से बाहर आ जाएगा, ये हो जाएगा टू वी वाई और डी वाई, ठीक है, यहाँ पे डी वाई भी आएगा, <clears throat> ठीक है। जब हम नेक्स्ट इसको आगे इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, ये हो जाएगा टू ए, ठीक है, और वाई क्या आपको पता है कि with respect to y integration हो रही है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वाई स्क्वायर बाई टू आ जाएगा, ठीक है। टू से टू कैंसिल हो जाएगा और जो हमारे पास है जीरो टू बी जो लिमिट थी हमारे पास, ठीक है, टू से टू कैंसिल हो गया तो हमारे पास क्या बचा, ए वाई स्क्वायर, ठीक है, और zero to B, A Y square zero to B. अब ए की जगह वाई की जगह हम बी पुट करेंगे तो ये हो जाएगा ए वी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे वैसे हुआ ए वी स्क्वायर, ठीक है, A V square plus two A B Z, जब हमने वाई की जगह बी पुट किया, ठीक है। अब हमें लास्ट बचा है इंटीग्रेशन करने के लिए विद रिस्पेक्ट टू जेड, तो विद रिस्पेक्ट टू जेड हम जैसे इंटीग्रेशन करेंगे तो ए स्क्वायर बी क्या है, कांस्टेंट टर्म है, और ये आ जाएगा जेड, जैसे हमने यहाँ पे किया, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका A V square Z plus two constant था, ए वी भी कांस्टेंट है, ये जेड है तो Z square by two, two से टू कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा जीरो टू सी हो जाएगा, ठीक है। जब हम ये वैल्यू पुट करेंगे, हम सी जेड की जगह जब सी पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, A square B C plus A B square C plus A B C square, ठीक है। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, ए वी को जब हम कॉमन लेंगे राइट हैंड साइड में, जब ए वी को हम कॉमन लेंगे ए वी सी को, तो हमारे पास क्या बचेगा अंदर, A plus B plus C, ये हमारे पास बच जाएगा अंदर, ठीक है। तो ये थी आपकी राइट हैंड साइड। <clears throat> अब यहाँ पे जैसे इसको सॉल्व किया हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे देखो इसको, इसको जब हमने सॉल्व किया, ठीक है, तो ये हो गया zero to C two A B Z D Z, ठीक है। तो टू ए बी क्या है यहाँ पे कांस्टेंट है और zero to C Z D Z इसकी तरह ही हो जाएगा, है ना। तो ये हो जाएगा Z square by two, two से टू कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे हम जेड स्क्वायर की जगह हम जब सी पुट करेंगे तो ये हो जाएगा ए बी और सी, तो हमारे पास ये टर्म आई थी, है ना। <clears throat> तो ये होगी आपकी right hand side of question. Now अब हम पढ़ेंगे लेफ्ट हैंड साइड। जो क्वेश्चन की आपकी लेफ्ट हैंड साइड थी वो क्या थी, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड थी आपकी जो फर्स्ट इक्वेशन आई थी आपकी, यानी जो गॉस थ्योरम का जो फॉर्मूला था वो था surface integral F dot D S, ठीक है। सरफेस इंटीग्रल आपका एफ डॉट डी एस था, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एस क्या था आपका, क्यूबाइड था, तो हमने क्या किया, क्यूब बना लिया, ठीक है। ये एक्स एक्सिस होगी, ये आपकी वाई एक्सिस होगी, ये आपकी जेड एक्सिस होगी, ठीक है। और क्यूबाइड में क्या है आपके सिक्स फेसेस हैं, ठीक है। एक्स इक्वल टू जीरो है, x equal to A, Y equal to zero, Y equal to B, Z equal to zero, Z equal to C है, ठीक है। ये आपके फेसेस हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एफ हमारे पास गिवन था X square I plus Y square J plus Z square K, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये आपके थे सरफेसेस, ठीक है, S one, S two, S three, S four, S five and S six. N क्या था आपका, यूनिट वेक्टर था। और मैंने आपको एक दो वीडियो में पहले भी बताया है, जब एन की वैल्यू आपकी जीरो होती है तो एक्स एक्सिस में है तो आई क्या होगा, माइनस होगा, माइनस आई होगा। अगर एन की वैल्यू आपकी पॉजिटिव है, जैसे ए है यहाँ पे, तो आई क्या होगा, पॉजिटिव आई होगा, ठीक है। अब तो वैसे ही देखो यहाँ पे माइनस आए प्लस आए, ठीक है, वाई इक्वल टू जीरो है तो minus J, B Y equal to B है तो J, Z equal to zero है तो माइनस के और जेड इक्वल टू सी है तो पॉजिटिव के। अब यहाँ पे देखो ये हो गया F dot N D S, ठीक है, F dot N D S, ठीक है। एफ क्या था हमारे पास, X square I Y square J, ठीक है। एक्स की जगह हम जीरो पुट करेंगे और ये था with according to X axis, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स इक्वल टू ए है, तो जब हम यहाँ पे ए पुट करेंगे तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर, ठीक है, एक्स इक्वल टू ए है तो ये ए स्क्वायर डी वाई और डी जेड आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। ये जो है अपोजिट आते हैं ना, जैसे एक्स एक्सिस में तो वाई जेड आएगा, वाई एक्सिस में तो जेड एक्स आएगा, जेड एक्सिस में तो एक्स वाई आएगा, ठीक है। और वैसे ही वाई इक्वल टू जीरो है, जब यहाँ पे जीरो पुट करेंगे और वाई का वाई के वाई के साथ जब हम डॉट प्रोडक्ट करेंगे, ठीक है, तो ये आएगा आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। वैसे वाई इक्वल टू बी है तो B square D X D Y, वैसे ही आपका जेड है जीरो हो जाएगा, और जब जेड के था आपका तो ये हो जाएगा C square D X and D Y हो जाएगा जब हम जेड सी पुट करेंगे, ठीक है, सी स्क्वायर डी एक्स और डी वाई हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, <clears throat> फर्स्ट सरफेस और सेकंड सर, जो सरफेस था इसको क्या करते हैं हम प्लस कर लेते हैं। तो प्लस करने पे हमारे पास फर्स्ट वैल्यू ये आएगी, ठीक है। वैसे ही थर्ड एंड फोर्थ को प्लस करने पे हमारे पास ये वैल्यू आएगी और फिफ्थ और सिक्स्थ को प्लस करने पे हमारे पास ये वैल्यू आएगी, ठीक है। <clears throat> तो अब आपने क्या करना है, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड में ये सारी वैल्यू पुट कर देनी है, ठीक है। जब हमने लेफ्ट हैंड साइड में ये वैल्यू पुट की तो फर्स्ट में हमारे पास क्या आएगा, A square D Y D Z, second में B square D X D Z, second third में सी स्क्वायर डी एक्स और डी वाई आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो किसके किस किस के अकॉर्डिंग जो है वो इंटीग्रेट हो रहा है, एक with respect to X integrate Y integrate हो रहा है और यहाँ पे with respect to Z integrate हो रहा है, ठीक है। अब तो हमें क्या करना है, हमें जो y की लिमिट थी वो यहाँ पे पुट करनी है और z की लिमिट है वो यहाँ पे पुट करनी है, ठीक है। तो आपको पता है कि y की लिमिट क्वेश्चन में क्या थी, y की लिमिट थी आपकी जीरो टू बी और z की लिमिट है आपकी जीरो टू सी, ठीक है। वैसे यहाँ पे सेकंड में विद रिस्पेक्ट टू एक्स है और विद रिस्पेक्ट टू जेड है, तो एक्स की लिमिट क्या थी हमारे पास जीरो टू ए और जेड की लिमिट क्या थी जीरो टू सी थी, ठीक है। वैसे यहाँ पे विद रिस्पेक्ट टू एक्स है और विद रिस्पेक्ट टू थर्ड में विद रिस्पेक्ट टू वाई है, ठीक है। एक्स की लिमिट थी आपके क्वेश्चन में जीरो टू ए और वाई की लिमिट है आपके क्वेश्चन में जीरो टू बी है, ठीक है। जब हमने ये लिमिट यहाँ पे पुट की और सॉल्व करना स्टार्ट किया तो यहाँ पे with respect to Y integrate करेंगे पहले, तो ये हो जाएगा zero to C A square Y zero to B, ठीक है, ए स्क्वायर वाई, ठीक है, ए स्क्वायर कॉन्स्टेंट था और वाई, ठीक है, तो ये हो गया वाई और zero to B D Z, ठीक है। ये हो गया आपका zero to C B square X, ठीक है, और जीरो टू ए। वैसे यहाँ पे zero to B C square X और जीरो टू ए और डी वाई, ठीक है। <clears throat> तो ये देखो ये कैसे आ रहा है आपका, एक कर लेते हैं हम zero to B ठीक है, zero to b a square d y, ठीक है। ए स्क्वायर क्या है, कांस्टेंट है, तो ए स्क्वायर कांस्टेंट है, तो यहाँ पे क्या होता है zero to v d y, ठीक है। अब आपको पता है कि इंटीग्रेशन और डिफ्रेंशिएशन क्या होती है, आपकी अपोजिट होती है, ठीक है। ये दोनों क्या हो जाएगी यहाँ पे कैंसिल हो जाएगी, तो हमारे पास क्या बचेगा a square a square y, ठीक है, और ये हो जाएगा जीरो टू बी, ठीक है, a square y zero to b, ठीक है। तो हमारे पास जो आंसर आएगा ये हो जाएगा ए स्क्वायर बी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे जब हमने upper limit and lower limit put की तो हमारे पास क्या आ गया यहाँ पे आंसर ए स्क्वायर बी, ठीक है। जैसे यहाँ पे आया ए स्क्वायर बी, ठीक है, ए स्क्वायर बी और यहाँ पे डी जेड, वैसे b square a d z, वैसे c square a d y, ठीक है। अब हम with respect to z integrate करेंगे, यहाँ पे भी जेड इंटीग्रेट करेंगे और यहाँ पे वाई इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। वैसे ही जेड इंटीग्रेट किया तो ए स्क्वायर बी तो आपको पता है कांस्टेंट टर्म है, तो यहाँ पे क्या आएगा एज इट इज़ इस वे में जब हम करेंगे तो ए स्क्वायर बी कांस्टेंट है तो जेड जीरो टू सी, यहाँ पे b square plus a z constant है zero to c, c square a y constant है तो जीरो टू बी आ जाएगा, ठीक है। जब हम जेड की जगह सी वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा a square b c plus a square c plus a b square आ जाएगा, ठीक है। अब देखो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, ए बी सी हम ये सभी कॉमन निकालेंगे, ठीक है। जैसे ही हमने यहाँ पे ए बी सी कॉमन निकाला तो हमारे पास क्या आया a plus b plus c आ गया है ना। तो ये हो गया आपकी लेफ्ट हैंड साइड। तो देखो अब जब राइट हैंड साइड थी वो किसकी इक्वल होगी, हमारी लेफ्ट हैंड साइड की इक्वल होगी, ठीक है। तो right and left hand side is equal to right hand side, ठीक है। Hence verify the GAUSS DIVERGENCE THEOREM of this question, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बस आपको एक दो स्टेप आपको समझ आना चाहिए, है ना। और आपके ये जो है कम से कम दस दस नंबर के आपके क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you for watching.